पता नहीं मेरे माइक का इको किसी ने बढ़ा दिया था, इसलिए हो सकता है आगे आप सभी को थोड़ा इको सुनने को मिले वीडियो में, मैनेज थोड़ा कर लीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों ये लड़की को तो आप सभी जानते ही होंगे। जी हाँ दोस्तों, इनका नाम प्रिया प्रकाश वॉरियर है, जो कि बहुत ही ज़्यादा वायरल हुई थी साल 2015 में। जी हाँ दोस्तों, करोड़ों में इनके फॉलोअर्स हो गए थे सिर्फ एक ही सीन के वजह से। ऐसे बंदूक को लोड करती है और ऐसे गोली मार देती है, बस इसी से पूरे भारत में सेंसेशन बन गई थी ये। पूरे भारत के यूथ इनके पीछे पागल हो गई थी। तो दोस्तों ऐसे ऐसे लोग वायरल हो जाते हैं। वहीं पर कुछ ऐसे लोग होते हैं जो सच में बहुत ही ज़्यादा टैलेंटेड होते हैं और बहुत ही मेहनत करने के बाद भी लोगों तक नहीं पहुंच पाते हैं। दोस्तों सिर्फ प्रिया प्रकाश वॉरियर ही नहीं, बहुत ही ऐसे लोग हैं जो वायरल हो जाते हैं, लेकिन लास्ट तक आते आते उन लोगों को हालत बहुत ही ख़राब हो जाता है। जैसे कि आप सभी को पता होगा कि कुछ दिन पहले बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड में आया था कच्चा बादाम वाला ये अंकल, जो कि बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड में था। चाहे टिकटॉक हो, चाहे इंस्टाग्राम का रील हो, चाहे फेसबुक हो, चाहे यूट्यूब हो, हर जगह ये आदमी छाया हुआ था। लेकिन अभी कहाँ है किसी को पता नहीं है। बस ऐसे ही अपने जीवन की कुछ काम करने वक्त ये निकले थे, कच्चा बादाम बेचने निकले थे और वहीं पर ये गीत गा रहे थे कच्चा बादाम वाला, और किसी ने वीडियो रिकॉर्ड करके इंटरनेट पे डाल दिया और ये वायरल हो गए। इतना ज़्यादा इनको पॉपुलर कर दिया गया कि बाद में इन्होंने ये स्टेटमेंट दिया कि अब मुझे बादाम बेचने में शर्म आता है। बताइए, जिस काम से इन्होंने इतनी ज़्यादा प्रसिद्धि पाई, उसी काम को करने के लिए अब इनको शर्म आता है। हालांकि अब वो ना तो बड़े से स्टार बन के रह गए हैं, ना तो अब वो बादाम बेचने लायक रह गए हैं। ये जो वायरल वाला चीज़ होता है ना दोस्तों, बहुत ही यूनिक चीज़ होता है, बहुत ही अलग किस्म के चीज़ होता है। मानो ये एक पेट्रोल का आग है जो बहुत ही तेज़ी से फैलता है, बट उतना ही तेज़ी से बुझ भी जाता है। दोस्तों इस लड़के को तो आप सभी जानते ही होंगे। इस लड़के का नाम है सहदेव, जो कि कुछ दिन पहले अपने क्लासरूम में एक शुक्रवार के दिन गीत गा रहा था, तो किसी ने इनका वीडियो करके इंटरनेट पे डाल दिया। जो गीत था, जान मेरे जाने मन, बचपन का प्यार मेरा भूल नहीं जाना रे, जो आप सभी जानते ही हैं कि कितना ज़्यादा वायरल हुआ था।
जाने मेरी जाने मन, बचपन का प्यार मेरा भूल नहीं जाना रे, चस्सा मेरा प्यार है, जान तुझे किया है, बचपन का प्यार मेरा भूल
नहीं
लेकिन ये भी उसी कैटेगरी में गया कि कुछ दिनों तक तो बहुत ही ज़्यादा इंटरनेट पे इनका नाम चला, बहुत ही ज़्यादा, यहाँ तक कि बादशाह के साथ इन्होंने गाना किया, लेकिन फिर भी आज वो गुमनामी के ज़िंदगी जी रहे हैं। अब वो क्या कर रहा है सहदेव, कोई नहीं जानता है। दोस्तों इतना ही नहीं, रानू मंडल जैसे बहुत सारे ऐसे वायरल व्यक्ति हैं जो अभी आज गुमनामी के ज़िंदगी जी रहे हैं, जबकि किसी वक्त में इन लोगों का नाम से डंका बजता था, हर एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे इनका ही जलवा दिखता था, लेकिन आज ये लोग गुमनामी की ज़िंदगी जी रहे हैं। ये भारत की ही बात नहीं है, नेपाल में भी बहुत ऐसे लोग हैं जो रातों रात तो वायरल हो गए, लेकिन आज गुमनामी की ज़िंदगी जी रहे हैं, तो कोई सड़कों पे भीख मांगते हुए नजर आ रहे हैं। दोस्तों आपको तो याद होगा ये वाले बाबा जिसका नाम है अघोरी बाबा, जो एक समय पर टिकटॉक से लेकर यूट्यूब से लेकर फेसबुक की हर एक चीज़ पे नज़र आ रहे थे, लेकिन वो आज ख़त्म है, गुमनामी की ज़िंदगी जी रहे हैं। कोई भी उनके पास, कोई भी यूट्यूबर या कोई भी सोशल मीडिया के लोग जाकर उनसे इंटरव्यू नहीं ले रहे हैं, जबकि बिना ज़रूरत वाली चीज़ों पर भी उनका राय जाकर मांगा जाता था वहाँ पर और उनका इंटरव्यू लिया जाता था। वैसे ही दोस्तों कुछ समय पहले की बात है, इस लड़के को तो आप सभी चिनते ही होंगे, इस लड़के का नाम है Sachin Pariyaar. महानायक राजा समाल के साथ भी इन्होंने एक लोक दोहरी सॉन्ग में काम किया था, जो कि बहुत बड़ी बात है। एक आदमी ने ये भी कह दिया कि ये लड़का जितना तक पढ़ना चाहेगा इसका पढ़ाई का खर्चा मैं दूंगा, तो इसको एक बोर्डिंग में या किसी स्कूल में भरना करा दिया था। लेकिन इसके पिता जो पप्पा है इनके, वो बोर्डिंग से हमेशा इसको एब्सेंट कराकर कहीं ना कहीं किसी किसी प्रोग्राम में ले जाया करते थे और वहाँ पर काम कराया करते थे कि लोग आए हैं, कुछ मीडिया वाले आए हैं, तो कुछ लोग प्रोग्राम के लिए आए हैं। तो इस तरीके से इस लड़के का ना तो पढ़ाई हो पाया, ना तो सोशल मीडिया के जो वायरलिटी था वो नहीं टिक पाया, और आज के दिन में ये लड़का रोडों पर भीख मांगते हुए नजर आ रहा था।
हाँ? के भने? पैसा चाहियो? ए हो र सय रुपियाँ।
दोस्तों ये तो कुछ नहीं है, अभी नेपाल में बहुत ही ज़्यादा वायरल हो रहे हैं ये जो Bhelu Baje नाम से बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध है। टिकटॉक हो या यूट्यूब हो या फेसबुक हो, हर जगह इनका अभी जलवा चल रहा है। लेकिन इनका भी वही अंत होगा, इनका भी ख़त्म गुमनामी की ज़िंदगी उसी तरीके से ये गुमनाम हो जाएंगे जो इस तरीके से पहले जितने भी वायरल व्यक्ति थे वो सभी वायरल व्यक्ति अभी जो गुमनामी की ज़िंदगी जी रहे हैं, वैसे ही एक दिन ये भी गुमनामी की ज़िंदगी जिएंगे।
जो भी यूट्यूबर है, जो भी रिएक्शन चैनल्स है, वो इनको हेल्प करने के लिए नहीं जाते हैं, अपने खुद की अर्निंग के लिए जाते हैं कि यूट्यूब पे अगर इनका अभी नाम चल रहा है, सर्च हो रहा है, तो इनके साथ जाकर इंटरव्यू करते हैं, इनको कुछ पैसा वगैरह दे देते होंगे। लेकिन अर्निंग इसको जो यूट्यूबर जो जाकर इनको कवरेज करते हैं, जो इन्हें सेंसेशन बनाते हैं, जो वायरल करते हैं, असली पैसा तो उन लोगों को मिलता है, डॉलर में पैसा कमाते हैं वो लोग। तो दोस्तों इस तरीके से ये तो कुछ दिनों तक वायरल रहेंगे, लेकिन फिर इनके बाद कुछ और लोग आ जाएंगे, जैसे कि इनके साथ ही एक और आदमी वायरल हैं, चाउमीन वाला भाई, जो पता नहीं कि एक करोड़ पैसा मिलेगा तो क्या करोगे, तो चाउमीन खाऊंगा। तो इस तरीके से ये वायरल हुए हैं। तो दोस्तों इस तरीके से नए नए वायरल व्यक्ति आते जाएंगे और जो पुराने वाले हैं गुमनामी की ज़िंदगी जीते जाएंगे। तो दोस्तों हम लोगों को कुछ ऐसे आदमी को सपोर्ट करना चाहिए, कुछ ऐसे व्यक्ति को सपोर्ट करना चाहिए जो लंबी रेस का घोड़ा हो, जो अभी भी हम लोगों को इंटरटेन कर सकता है और हमें आखिरी वक्त तक वो इंटरटेन कर सकता है। वैसे व्यक्तियों को हम सपोर्ट करना चाहिए या ऐसे व्यक्ति को साथ देना चाहिए। दोस्तों इस वीडियो को बनाने का मेरा मकसद यही है कि हम लोग एक ऐसे सीरीज चलाएंगे जहां पर नेपाल में छुपी हुई जो प्रतिभावान लोग हैं, सच में टैलेंटेड पर्सन हैं, उन लोगों को यहाँ पर हम लोग अपने इस टाइटल से जो चला रहे हैं the real talent of Nepal, इसी एपिसोड में हर एक एपिसोड में हम लोग बात करेंगे कुछ ऐसे टैलेंटेड आदमी का जो सच में लंबी रेस का घोड़ा हो और हमें सपोर्ट करना चाहिए। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं नेपाल के एक तराई क्षेत्र से बिलोंग करने वाला लड़का जिसका नाम है दीपेश शर्मा, जिसका पिक्चर आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। दीपेश शर्मा नाम से वो यूट्यूब पे वीडियो बनाते हैं, जिसका चैनल का भी नाम दीपेश शर्मा है, जो स्पेलिंग आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। दोस्तों वो मल्टीपल कैरेक्टर को वो खुद ही रोल करते हैं। वो माँ का रोल खुद ही करते हैं, बाप का रोल खुद ही करते हैं, बेटे का रोल खुद ही करते हैं। मतलब कि एक तरीके से आप लोग समझ सकते हो कि नेपाली बीवी का वाइंस है वो। बहुत ही ज़बरदस्त एक्टिंग करते हैं और खुद से ही एडिटिंग करते हैं। और इनके बारे में मैंने रिसर्च किया तो पता चला कि ये सिर्फ मोबाइल से ही ये सारा काम करते हैं, मोबाइल के थ्रू ही ये वीडियो शूट करते हैं, मोबाइल से ही एडिट करते हैं और मल्टीपल कैरेक्टर खुद से ही ये जो मेकअप वगैरह होता है ये खुद करते हैं, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो बनाते हैं यूट्यूब पर। और कहीं ना कहीं इनको सपोर्ट करना चाहिए क्योंकि ये बहुत ही लंबे रेस के घोड़ा साबित हो सकते हैं, जो बहुत ही दूर तक जा सकता है। अगर आप लोग सपोर्ट करोगे, एक नेपाली अगर एक नेपाली का अगर आप सपोर्ट करते हो तो कहीं ना कहीं ये दूर तक जा सकता है। नीचे इनका चैनल का लिंक का डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप लोग जाकर एक बार विजिट कीजिए और इनका वीडियो देखिए। मैं ये नहीं कहूँगा कि पहले सब्सक्राइब कीजिए, पहले इनके चैनल पे विजिट कीजिए, इनका वीडियो देखिए। अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और इनको चैनल को सपोर्ट करके इनको बता दीजिए कि सच में ये अच्छे एक क्रिएटर है, एक अच्छे वीडियो मेकर हैं। दोस्तों मुझे इनका वीडियो पर्सनली बहुत ही अच्छा लगा। हाँ, इनका एक कमी कमजोरी है जो मैं इनको इसी वीडियो के मार्फत बता देना चाहता हूँ कि ये अपने वीडियो में बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा नहीं, थोड़ा बहुत गाली का प्रयोग करते हैं, जो मेरे ख्याल से आज के युवाओं को तो बहुत ही पसंद आएगा, लेकिन कोई भी अपने फैमिली के साथ इनका वीडियो नहीं देख पाएंगे या कोई भी बड़े उम्र के आदमी इनका वीडियो नहीं देख पाएंगे। तो मेरा इनके लिए एक सुझाव है कि ये अपना वीडियो में थोड़ा गाली को फिल्टर करे तो बहुत ही अच्छा है। दोस्तों इनका वीडियो का लिंक, इनका चैनल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप लोग जाकर इनका चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इनको सपोर्ट करें। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दिल से आप सभी को। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए Topic के साथ, तब तक ख्याल रखें अपना और अपने चाहने वालों का। धन्यवाद।